नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। मैं विद्याशंकर तिवारी हूँ। नागरिकता संशोधन विधेयक पे जैसे ही कैबिनेट की मुहर लगी, सियासी हंगामा शुरू हो गया है। हालांकि इसे पार्लियामेंट में अभी आने में दो चार दिन लगेंगे, लेकिन इसको लेकर के बात ये कही जा रही है कि ये संविधान की मूल भावना या आत्मा के विपरीत है। आखिरकार क्या वजह है कि इसको लेकर के इतना हंगामा हो रहा है, इतना विरोध हो रहा है, और ऐसा कुछ क्या इसमें खास है कि मोदी सरकार इसकी तुलना जो है वो 370 खत्म करने से कर रही है। बताया ये जा रहा है कि संसदीय दल की बैठक में जब बोलने की बारी आई रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की, तो उन्होंने कुछ ऐसा ही ए, संकेत दिया कि ये उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि कश्मीर में 370 को ख़त्म करना। इसको समझने की कोशिश करते हैं कि इसमें क्या प्रोविज़न है और अब क्या होने जा रहा है और किस बात को लेकर विरोध हो रहा है। दरअसल ना, जो नागरिकता का अभी तक कानून लागू है 1955 का अपने देश में, उसमें ये संशोधन होने जा रहा है। जो तीन अपने पड़ोसी मुल्क हैं, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है और अफगानिस्तान है। अभी तक प्रोविज़न ये है कि नागरिकता पाने के लिए कम से कम 11 साल आपको यहाँ पे रहना होगा। अब इसमें जो बदल के प्रोविज़न किया जा रहा है वो किया जा रहा है कि बीते एक साल से लेकर के और छः साल तक यदि भारत में आकर के आप बस गए हैं तो आपको नागरिकता दी जा सकती है। लेकिन अभी तक जो नागरिकता का प्रोविज़न है उसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी जैसा कोई प्रोविज़न नहीं है। इसमें सब पे ये बराबर रूप से लागू होता है। इस बिल में ये प्रोविज़न किया जा रहा है कि जो इन तीन पड़ोसी मुल्कों से मुस्लिम को माइनस करके जितने भी और धर्म के लोग आए हों, चाहे हिंदू हों, सिख हों, ईसाई हों, पारसी हों वगैरह वगैरह, उनको जो है यदि एक से छः साल हो गए हैं तो नागरिकता दी जा सकती है। दरअसल इसके पीछे का जो कारण है कि इन तीनों मुल्कों में ये जो अल्पसंख्यक हैं उनको वहाँ पे प्रताड़ित किया जाता है और वो भाग करके भारत में आते हैं और अपने ही देश में, माना ये भी जा रहा है कि वो भारत के ही बेसिकली लोग हैं, अपने ही देश में वो बेगाने हो जाते हैं और उन्हें दर दर की ठोकरें खानी पड़ती है, शरणार्थी बन जाते हैं और उन्हें नागरिकता नहीं मिलती है। लिहाजा इससे पूरे प्रोविज़न को संशोधित किया जा रहा है। मोदी सरकार ने यही इरादा जताया है। अब विपक्ष क्यों इसका विरोध कर रहा है? जैसे कांग्रेस, लेफ्ट, आरजेडी वगैरह सब इसका विरोध कर रहे हैं। उनका विरोध इस बात को लेकर के है कि भारतीय संविधान में कहीं भी धर्म के आधार पर भेदभाव की बात नहीं कही गई है। लिहाजा आप नागरिकता संशोधन विधेयक जो ला रहे हैं इसमें धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं कर सकते। यानी कि यदि वो मुस्लिम है और इन तीनों देशों से आया है तो आप उसको नागरिकता नहीं देंगे, बाकी धर्मों के लोग को देंगे, ये नहीं हो सकता। लेकिन अब चूंकि लोकसभा में बीजेपी और एनडीए का बहुमत है, Rajya Sabha में बीजेडी जैसे दल उसका समर्थन करते हैं, इसलिए पूरी संभावना इस बात की है कि ये विधेयक पारित हो जाएगा।
और सरकार इसी मूड में है कि इस विधेयक को हर हाल में पारित कराना है। अब सबसे बड़ी बाधा कहाँ पे आ रही है? सबसे बड़ी बाधा जो है नॉर्थ ईस्ट से आ रही है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा विरोध हो रहा है। जो वहाँ पे एनआरसी का असम में मुद्दा छाया हुआ है, उसके बाद से जैसे ही ये बिल आया या बिल की चर्चा चली तो वहाँ से विरोध के स्वर जो है फूटने लगे। अब उसका क्या रास्ता निकाला जा रहा है? उसका रास्ता ये निकाला जा रहा है कि आपका मतलब जो नॉर्थ के सातों स्टेट हैं, उनका कहना ये है कि हम तो वैसे ही छोटे स्टेट हैं और वहाँ पे जो सबसे बड़ा झगड़ा है वो है वहाँ के मूल निवासी और बाहरी लोगों का। यदि इसको लागू किया जाता है तो जो वहाँ के मूल निवासी हैं वो लोग तो वैसे ही कम हो जाएंगे, यानी कि बाहरी आकर के बस जाएंगे। कई राज्यों का ऐसे करेक्टर बदल चुका है। तो उनको ये कहा जा रहा है कि तीन राज्य अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड में आईएलपी की बात की जा रही है कि जो अंदरूनी चर्चा है कि केंद्र सरकार इस बात पे विचार कर रही है कि वहाँ आईएलपी वाले प्रोसेस को जारी रखेंगे। अब इसमें सवाल ये उठता है कि अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम और नागालैंड में ये आईएलपी का प्रोसेस जारी रखने का मतलब क्या हुआ? आईएलपी क्या है? तो आईएलपी जो होता है वो उसको बोलते हैं inner line permit system. Inner line permit system क्या होता है कि इन राज्यों में जाने के लिए यदि आप जाते हैं घूमने के लिए तो आपको एक परमिट लेना होता है, उसमें आपको आईडी, फोटोग्राफ वगैरह वगैरह देना होता है। उसमें पंद्रह दिन, एक महीने के लिए, दो महीने के लिए वो जारी किया जाता है। तो उससे क्या है कि उनका जो मूल करेक्टर है या कोई बाहरी जा कर के बसना चाहता है तो वो बात नहीं बन पाती है। तो इन तीनों राज्यों के लिए इसी इनर लाइन परमिट की बात हो रही है कि इसको जो है जारी रखा जाएगा। आ, इसमें जो है या तो ये नॉर्थ ईस्ट के इन तीनों स्टेट में लागू है, या कहते हैं कि लेह लद्दाख में जो इंटरनेशनल बॉर्डर से जुड़े हुए इलाके हैं वहाँ पे भी रखा गया है, क्योंकि वो इलाके जो है बहुत ही सेंसिटिव होते हैं। तो वहाँ पे यदि कोई जा कर के ऐसे बाहरी बसेगा तो उसका करेक्टर चेंज होगा। इसके मद्देनज़र ये व्यवस्था लागू की गई थी, ब्रिटिश राज में ये व्यवस्था लागू की गई थी। तो ये ट्रैवल, आप कह सकते हैं कि एक तरह से ये ट्रैवल डॉक्यूमेंट होता है। अब इस चीज़ को करते हैं तो फिर जो और जो वहाँ के पूरे नॉर्थ ईस्ट के राज्य बचते हैं फिर उनका कहाँ क्या होगा? तो उसी कैटेगरी में दो तीन राज्य और आते हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, जो चार ये राज्य बच रहे हैं। तो उनमें क्या है कि पुराने नियमों के तहत मूल निवासियों के संरक्षण का भरोसा दिया जा रहा है। अब उसमें पुराने नियम कुछ बनाए गए हैं कि वहाँ के मूल निवासियों के अधिकार संरक्षित रखे जाएंगे, तो उसका भरोसा दिया जा रहा है। लेकिन केंद्र सरकार के लिए ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि नॉर्थ ईस्ट के सातों राज्य इसका विरोध कर रहे हैं और वो अपने अस्तित्व को लेकर के, अपने संरक्षण को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंतित है कि ऐसे तो बाहर के लोग आकर के बस जाएंगे, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट में जो है बांग्लादेशियों का बहुत ज़बरदस्त प्रभाव है। ख़ासतौर से असम में आप देख सकते हैं कि अभी कितना हंगामा हो रहा था।
तो ये दो बातें एकदम क्लियर है, सरकार इसको पास कराने पे तुली हुई है। दूसरी बात यह है कि विपक्ष इसका विरोध कर रहा है और तीसरी बात यह है कि नॉर्थ ईस्ट के जो सातों स्टेट है, यदि उनका समाधान नहीं निकलेगा तो बिल का पारित कराना मुश्किल हो जाएगा। तो अब जबकि कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है तो स्वाभाविक सी बात है कि ये संसद के दोनों सदनों में आएगा और उसके रास्ते निकाले जा रहे हैं और सारे लीगल ओपिनियंस ले करके ही कैबिनेट ने मंजूरी दी है कि नॉर्थ ईस्ट के सातों राज्यों को कैसे बचाया जाएगा और जो विरोध हो रहा है उसका कैसे जवाब दिया जाएगा कि जो है इसमें क्या है और क्यों किया जा रहा है। थोड़ा सा और बैकग्राउंड में चलते हैं कि इन इन देशों से, यानी कि पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान से ज़्यादातर जो लोग भागे, यानी कि कभी कहा जाता था कि पाकिस्तान में हिंदुओं की संख्या ठीक ठाक थी, अल्पसंख्यक थे लेकिन वहाँ पे ठीक ठाक थी, अब वो गिर करके जो है दो परसेंट डेढ़ परसेंट पे आ गया है। तो हिंदू जब वहाँ सताए जाते हैं तो भाग के भारत आते हैं और भारत आते हैं, यहाँ पे उन्हें नागरिकता मिलती नहीं है, यहाँ पे वो सड़कों पे रहने के लिए विवश होते हैं, मजबूर होते हैं। तो उन लोगों ने अप्रोच किया, उन लोगों की बहुत दिनों से डिमांड चली रही है कि अपने ही देश में उन्हें रहने के लिए इस तरीके से दर दर भटकना पड़ रहा है, तो हमें नागरिकता यहाँ की दी जाए और उस प्रोविज़न को ढीला किया जाए। जो ग्यारह साल वाला प्रोविज़न है, बहुत लोग उसको फुलफिल नहीं कर पाते हैं, उसी को, उसी प्रोविज़न को जो है वो ढीला करना कह सकते हैं या अवधि घटाना कह सकते हैं। ये सरकार घटाने जा रही है, उसमें सभी लोगों को शामिल कर लिया गया है एक्सेप्ट मुस्लिम, और यही विरोध का आधार है और यही सरकार के इसको पारित कराने का भी आधार है, क्योंकि बीजेपी को और बीजेपी सरकार को ये लग रहा है कि यदि ये बिल पारित हो जाता है तो ये उसके वोट बैंक के लिए बहुत बड़ा मैसेज होगा कि देखिए हम जो कहते हैं वो करते हैं, तीन सौ सत्तर ख़त्म किया, मंदिर जो है बनवाना शुरू किया और अभी नागरिकता संशोधन विधेयक लाएंगे, इसके बाद जो है यूनिफॉर्म सिविल कोड और जनसंख्या नियंत्रण कानून का नंबर आएगा। तो कहीं ना कहीं बीजेपी अपने वोट बैंक को भी मजबूत कर रही है। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है, अभी इसमें क्या-क्या झोल आते हैं, क्या-क्या इसमें झगड़े होते हैं। जैसे ही कोई और अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।